फिर से स्वागत है एक नया वीडियो में। तो दोस्तों फिर से लेकर आया हूँ आपको Nc sale के लिए। तो इस वीडियो में आप लोगों को बताएंगे Nc sale कैसे आप petpooja software में पंच करेंगे। इस वीडियो में पूरी जानकारी मिल जाएंगे। इससे पहले आपको Nc sale कैसे सेटिंग करना है इस वीडियो इससे पहले वीडियो में बताया था। अगर वीडियो नहीं देखा तो चैनल विजिट करके देख सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां से जाकर आप देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, यहाँ से Nc sale add करने के लिए कोई भी आप आइटम यहाँ पे ऐड कर लीजिए। तो जैसे कि मैं यहाँ पे देख पा रहे कुछ आइटम मैं यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ। तो अपने हिसाब से आपको जो Nc sale डालना है उसका सेल आपको वो आइटम सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद इस तरह से आपको वर्टिकली एंटर करना है। जैसे जैसे आप सिलेक्ट करते जाएंगे तो आपका जो Nc sale है वो यहाँ पे शो करने लगेंगे। जैसे आप जिस तरह से बिल पंच करते हैं उसी तरह से आपको यहाँ पे सिलेक्शन कर लेना है। तो मैं यहाँ से कहीं सी तीन ऑर्डर में यहाँ से कहीं से भी ले लेता हूँ। तो इस तरह से आपको कोई भी कितना भी ऑर्डर हो, एक दो तीन चार कितना भी ऑर्डर हो, इस तरह से आपको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आप सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे देखिए मेरा तीन आइटम ऑलरेडी सिलेक्ट हो गए। यहाँ पे देखिए आपको प्राइस शो कर रहा है। जस्ट आपका प्राइस के नीचे आपको एक बार क्लिक करना है अगर एनसी करना है तो, अदरवाइज आप बिल निकालेंगे तो यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ऊपर आपका प्राइस जीरो आ गया। यहाँ पे आपको रीज़न देना है तो मैं यहाँ पे ऑनर लिख दिया, then यहाँ पे सेव कर दिया। तो देखिए पहला वाला अमाउंट आपका जीरो हो गया। अभी सेकंड वाला को ले लेते हैं। सेकंड में देखिए यहाँ पे आपको फिर से ऑनर लिख दिया, इसको सेव कर दिया। जैसे ही मैं सेव करूँगा यहाँ पे भी आपको ज़ीरो आ गया। Then यहाँ पे भी मैं रीज़न में ऑनर डाल देता हूँ, then इसको मैं सेव कर देता हूँ। तो तीनों में देखिए जीरो जीरो अमाउंट आ गया Nc sale. इससे पहले मैं सेटिंग करने के लिए सेटिंग के लिए बताया था, अगर वीडियो नहीं देखा तो अच्छे से वीडियो को देख लीजिए, उसके बाद ही आपको ये सेटिंग मिलेंगे। Then यहाँ पे आपको सेव कर देना है। जैसे ही आप सेव करेंगे तो ये आपका बिल देखिए जीरो जीरो का आपका सेव हो गया। Then इसको आपको क्या करना है, एक बार सेव करेंगे तो ये नहीं होगा, तो इसको आपको जो ई बिल प्रिंट होता है इसमें आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक क्लिक करेंगे तो इसको आपको सेटल कर देना है। जैसे इसमें क्लिक करके मैं कैश में यहाँ पे देखिए सेटल कर दिया। तो ये देखिए आपका सेटल हो गया। अभी कंट्रोल एस करके मैं आपको दिखाता हूँ। ये बिल देखिए यहाँ पे बिल नंबर आपका शो हो रहा है, लेकिन यहाँ पे अमाउंट आपका जीरो जीरो आ जाएंगे। ये Nc sale पंच हो गया है, आपका अमाउंट जो है आपका जीरो जीरो आ जाएंगे। लेकिन इसी बिल नंबर को आप फाइंड करेंगे तो ये आपको मिल जाएंगे आइटम वाइज आपको क्या क्या गया है वो आइटम वाइज यहाँ पे मिल जाएंगे। अगर इसका रिपोर्ट चेक करना है तो भी आप रिपोर्ट भी चेक कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए पूरा अमाउंट जीरो हो गया। जो भी आइटम लेंगे Nc sale करेंगे तो यहाँ पे आपको जीरो जीरो ही आ जाएंगे। अगर आप चाहते हैं इसका रिपोर्ट देखना तो यहाँ पे आपको थ्री डॉट में क्लिक करना है और यहाँ पे जाना है रिपोर्ट। रिपोर्ट में जाने के बाद सबसे लास्ट में देखिए एनसी sale लिखा है, इसको आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो अभी का देखिए फ़िलहाल मैंने तीन एंट्री किया था, वो तीन एंट्री यहाँ पे आपका शो कर रहे हैं। तो इस तरह से आप Nc sale को बहुत ही आसान तरीके से पंच कर सकते हैं दोस्तों। तो अब कितना भी होगा तो इसका रिपोर्ट इस तरह से आप चेक भी कर सकते हैं। मंथ वाइज करना है तो मंथ वाइज भी आप निकाल सकते हैं। तो इस तरह से बहुत आसान तरीके से आप निकाल सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैं जैसे ही बिलिंग कर दूंगा तो यहाँ पे आ गया है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो अच्छा लगे, अच्छा लगे तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना। इसी तरह इंटरेस्टिंग वीडियो पाने के लिए चैनल पे बने रहना।